अब देखरे हैं UK तेज UK तेज पहुँचा है आपके दूदली शेतर के मसर बीबी के डेरे पे इस वक्त हम कर रहे हैं Ground Zero की रिपोर्टिंग जहां पे वास्तव में गुलदार पिछले तीन दिन के पिछले पार दिन के अंदर तीन बार आया है गुलदार के लगतारान से दूदली में वन्विभाग एलर्ट पर है गुलदार के हमले में रायवाला शेतर में 21 मी मोत के बाद वन्विभाग ने डूदली गाउं में रात्री गश्ट तेज कर दी है गुलदार को भागाने के लिए वन्विभाग पटाखूं का परियोग कर रहा है लगबत 25-30 कुट्टों को गुलदार द्वारा मारे जाने के बाद अब गाउं वाले देश्ट में हैं कि कहीं ये गुलदार उनके परिवार को निवाला न बना ले गुलदार आ रहा है आजकल हमारे गाउं में सबसे बरा डर सव गाउं वालों को जो है वह है कि कहीं इस निवाले सुए पटा कर बितार श्या कर ब्लदार अनुब कर दो बेचा कुछ इथा ने तक बैठे युज़ भार रागा पाइध जुख चुखा है हूं अ हमारे घर में गुसह था दूसरी बार आया और रात को आठ बज़े करीम आ के हमारे बेस्ट दंगरों के उपर पड़ा मरें बागए और हला उल्ला करा हम ने अपने बच्चे-बच्चे बच तीसरी बार आया उस रात को दस बजे करीब तीसरी मेने करीब हो गया है कि और गुलदार का डेली आना जाना हो रहा है और घर में हमें यह दैसत रहता है कि नहीं बच्चे ना उठाले यहां पर और गर के अंदर से ही बक्तरी जो कुत्ते हो गए यह मतलब डेली का ले जाना ह हमें गाहँ वाले वाबन गुजरों से सुचना मिली है कि यहाँ पर गुल्दार आ रहा है उसी हिसाब को देखते हुए हम रातरी में जो है गुल्दार के वे से अपनी पैटोलिंग टीम के साथ पूरी रात गर्स करते हैं रात का अंहिरा है और साएं साएं करता हुआ जंगल है और इस अंहिरे और जंगल के बीच में मैं ठीक उसी जगह पे खड़ा हूँ जहां बीते पांच जिन में तीन बार लगातार गुल्दार आ चुका है यूके टेश के लिए में रजणी सैनी अपने सहयोगी संजेर आठों के साथ दोईवाला